हेलो दोस्तों, आज जो जानकारी मैं आपको लेकर उपस्थित हुई हूँ उसको जानकर आपको ये पता चलेगा कि मेथी कितनी हमारे जीवन में उपयोगी है, मेथी के कितने फ़ायदे हैं और इन दो बीमारियों का जिनका मैंने जिक्र किया है इनके लिए मेहंदी मेथी किस प्रकार से उपयोगी है, ये जानकर आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। वीडियो को आप ढंग से एंड तक देखें ताकि आप समझ सकें कि आप इन बीमारियों के लिए मेथी का प्रयोग कैसे कर सकते हो। गर्मी के दिनों में मेथी गर्मी करती है, ऐसा हमने वहम पाल रखा है, लेकिन गर्मियों में और सर्दियों में मेथी लेने के तरीके अलग-अलग हो जाते हैं, इससे इसकी तासीर बदल जाती है। तो अगर आप गर्मियों में आपको जुकाम हो गया है तो उसके लिए आपको क्या करना है, ये जानकारी मैं आपको संपूर्ण रूप से देने वाली हूँ, जिसको कि मैंने घर में अप्लाई किया है। इसके बाद मैंने आपको ये वीडियो शेयर किया। तो मैंने इसको किस प्रकार से रेडी किया था वो मैं आपको बताती हूँ और कैसे इसका इस्तेमाल किया था। आप वीडियो को देखते रहें। तो मैंने थोड़े से दाने मेथी के लिए थे और उनको रात को भिगो दिया था। और भिगोने के बाद मैंने थोड़े से का मतलब है कि मैंने दो चम्मच दाने पानी में डाले थे। उनको भिगोने के बाद मैंने छान लिया था और छानने के बाद ये देखिए मेरा गिलास में पानी रखा हुआ है। तो इस पानी को मैंने जब रेडी कर लिया था तो इसको मैंने थोड़ी ज़्यादा मात्रा में रेडी किया था ताकि मुझे बार-बार पानी ना भिगोना पड़े। और इस पानी को मैंने अपनी बेटी के लिए थोड़ा-थोड़ा, जैसे कि इस गिलास में जितना पानी है इसको मैंने चार बार में अपनी बेटी के लिए पिलाया था, पानी पिलाया था। और उसी के साथ-साथ मैंने उसको थोड़ा सा पानी अपने नथुने में लगाने के लिए भी बोला था। तो इस प्रकार से एक ही दिन में उसका जुकाम बिल्कुल गायब हो गया। और ये मैंने इसलिए किया था कि उसको थोड़ी नक्सरी की प्रॉब्लम है कि उसकी तुरंत ही नक्की चलने लगती है कोई भी गर्मी की चीज़ देने पर, इसलिए मैंने बाज़ार से, मार्केट से उसको दवाइयाँ नहीं मंगाई और यही अप्लाई किया तो उसका जुकाम तुरंत ठीक हो गया। इसके बाद चार बार में ही उसका जुकाम ठीक हो गया। उसके बाद मेरी घर में एक पेशेंट को बालों की प्रॉब्लम है, जिसके कि बाल चकत्ते के रूप में उड़े हुए हैं, कहीं से भी किसी से भी समय उसके बाल चकत्ते के रूप में उड़ जाते हैं। तो उसके लिए भी मैंने कहीं से पढ़ा था या मेरे किसी रिलेटिव ने भी मुझे बताया था कि आप मेथी का प्रयोग करें, लेकिन संपूर्ण जानकारी नहीं मिल पाई, इसलिए मैंने नहीं किया। फिर जैसे ही मुझे किसी से पूरी जानकारी मिली, एक आयुर्वेद डॉक्टर थे, उनसे मैंने इसकी पूरी जानकारी लेने के बाद इसको मैंने अप्लाई किया।
उसके बाद मैंने आपको ये वीडियो शेयर की है। आप इसको बेझिझक आराम से अप्लाई कर सकते हो। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, उसमें भिगोई हुई मेथी इतने फ़ायदे नहीं करती। इसके लिए आपको मेथी को उबालना होगा। तो वो मैंने उबाल के ही प्रयोग की थी, जो मैं आपको अभी करके दिखाती हूँ कि उसको मैंने कैसे इस्तेमाल किया और आपको उसको कैसे इस्तेमाल करना है, ये जानकारी मैं आपको पूरे तरीके से दूँगी। आप अगर बालों से परेशान हैं तो आप आज से ही ये बात गांठ बांध लें कि आपके बाल अगर चकत्ते के रूप में उड़े हुए हैं तो उनके लिए ये हंड्रेड परसेंट प्रयोग कर सकते हो आप। देखिए मैं कैसे इसको रेडी करती हूँ। तो मैंने देखिए इसमें पानी में दो चम्मच मेथी डाल के उबाली है। दो चम्मच भर के मैंने मेथी डाल दी थी और इसमें मैंने दो गिलास ही पानी डाला था, जो कि अब आधा हो चुका है। काफ़ी सारा पानी जल चुका है क्योंकि ये दस मिनट से उबल रहा है और दस मिनट के अंदर ये रेडी हो जाता है। आपको गैस को ज़्यादा फुल पे भी नहीं रखना है और मीडियम भी नॉर्मल इसको गैस को रखना है ताकि ये उबाल अच्छे से लेता रहे और इसको ढक के आप उबाल लें। उबालने के बाद आपको ये पानी उनके बालों में लगाना है। जिस जगह पर चकत्ते पड़े हुए हैं उस पर भी और पूरे बालों में इसको ढंग से लगा देना है इस पानी को। और थोड़ा सा पानी आपको उनके लिए पीने के लिए देना है, जैसे कि आप समझ लीजिए कि जैसे कि आधा गिलास। तो इस पानी को थोड़ा गुनगुना हो उसी टाइम आप बालों में लगा दें और बिल्कुल भी शैम्पू का प्रयोग ना करें। अगर आप शैम्पू का प्रयोग करेंगे तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। ये देखिए, ये पानी बन के रेडी है। आप इस प्रकार से उनके लिए पीने को दे सकते हैं। अगर वो पूरा गिलास भी पी सकते हैं तो ठंडा करके आप वो पूरा भी पी सकते हैं, उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और उस, उनके बालों में ये पानी आपको नहाने से पहले दो बार लगाना है। एक बार का सूख जाए तो आप उसको दोबारा लगाएं। इसके बाद आपको मेथी का ही ऑयल यूज करना है उनके बालों में। सौ ग्राम तेल में आप दो चम्मच मेथी डाल के जला दें और उसको छान के रख लें, उसी तेल को प्रयोग करें। ये प्रयोग उस डॉक्टर ने हमको 21 दिन के लिए करने को कहा था, लेकिन हमने इसको एक डेढ़ महीने तक कंटिन्यूस रखा क्योंकि हमको इससे बहुत ही राहत महसूस हो रही थी। तो आप ये अप्लाई अपने बच्चे के बालों के लिए बहुत अच्छे से कर सकते हो।
ऐसा करने से उनको बहुत ही आराम मिलेगा। और आप कच्चा, कच्ची मेथी जो कि मैंने पहले प्रयोग बताया है, उस उस प्रकार से भी उनके लिए कर सकते हो। लेकिन मैंने उबाल के की थी, सर्दियों के दिन थे तो मैंने आपको वो तरीका भी शेयर करने के लिए सोचा। और गर्मी के दिनों में अगर यूज़ कर रहे हैं आप तो ज़्यादातर भिगो के करने की ही सलाह देती हूँ, क्योंकि मैंने नहीं किया गर्मियों में, इसलिए मैं इसकी आपको संपूर्ण वजह नहीं बता सकती। तो आप गर्मियों में इसको कच्चा ही भिगो लें और इसी प्रकार से दें। वैसे तो एक जैसा ही पानी लगता है मुझे, भिगोने के बाद येलो कलर उस पानी का भी हो जाता है, उसके पूरे तत्व उसमें भी आ जाते हैं। तो आप शैम्पू को बिल्कुल ही अवॉइड करें और इस मेथी के प्रयोग को करते रहें, उनके बालों के चकत्ते बिल्कुल गायब हो जाएंगे। ये प्रयोग स्वयं हमने किया है, इसलिए हमने आपको शेयर किया है। और आप हमारी वीडियो को इस प्रकार की प्रॉब्लम वाले लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की सोचें। और हमारा चैनल अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। इस प्रकार की जानकारियां हम आपको संपूर्ण रूप से, जो कि बाकी किसी ने प्रयोग की हैं और किसी विश्वास इन विश्वासदायक इंसान से सुनने को मिली हैं, उन्हीं को हम शेयर करते हैं। कोई भी गलत जानकारी हम यूट्यूब पर नहीं डालते। तो आपको अगर किसी भी बीमारी से संबंधित कोई समस्या के बारे में आपको हमसे जानना है तो आप हमारे कमेंट्स बॉक्स में लिख के उसकी जानकारी हमसे ले सकते हो। उसके लिए भी हम किसी ना किसी से गलत सलाह लेके वीडियो शेयर नहीं करेंगे। बिल्कुल ही संपूर्ण पूरी जानकारी मिली तो ही हम आपको जानकारी देंगे, अन्यथा हम कमेंट्स बॉक्स में आपको इस बात के लिए मना कर देंगे कि हम इस चीज़ की जानकारी नहीं जानते। और सावधान रहें, कोई भी उल्टी सीधी चीज़ प्रयोग ना करें। यूट्यूब पर लोग वैसे ही वीडियो डाल देते हैं, इसलिए आप सही जानकारी के साथ ही कोई चीज़ अप्लाई करें। वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।